तुर्की की चनिधा सडकों पर उतर आई है तुर्की के लोग इसरेल और अमेरिका के खिलाफ नारे लगा रही है अगर फिरोध प्रदर्शन सिर्फ यहीं तक होता तो बाइडन और नेतनियाहू को इससे कोई फर्क नहीं पढ़ने बाला था लेकिन तुर्की के नाराज लोग जो फिलिस्तीन के लिए नारे लगा रहे थे तुर्की के दक्षिन में मौजूद अदाना एयर बेस पर पहुँच गए जो अमेरिका का सैन ने अड़ता है और तावा किया जाता है कि यहाँ पर पचास की संख्या में अटम बम रखे हुए है यह विरोध प्रदर्शन अदाना की सड़कों पर भी हो सकता था लेकिन क्या जान बूच कर परमाणो बम वाले छेकानों पर भीड का हमला करवाया जा रहा है क्या रूस और इरान मिलकर कोई बहुत बड़ी साजिश रच रहे है या फिर इन परमाणो आटो पर कब्जा करके अमेरीका या फिर इस्रैल के लोग नुकसान पहुचाना चाहते है यहाँ बहुत जबरदस्ट विरोध प्रदर्शन हुआ है साथी प्रदर्शन कारियों के ने्यता ने अमेरीका और इस्रैल को ऋचेतावनी भी दिये Değerli Kardeşlerim, biz burada Gazze'deki kadın ve çocuklar için masada elimiz güçlensin diye geldik. Gazze'deki kadın ve çocuklar için ara bir anlaşma yapılacak ve çocuklarla kadın çıkarılacaktı. Şimdi bunu yapanlar Gazze'deki kadın ve çocukların ölümüne sebep olacaklar. Hiç farkında değiller. Ama馴ゃe'ndir gibi bir yasaya ben tabii. Lekan Türkiye'e de Türkiye'e deyel veyler için olmasın. Amaos'a deyel veyler için, indikten Amerika'a deyel veyler için çok sağlar veyler için yaşanıyor. İstanbul'a da, Amerika'a deyel veyler için, örnekken Amerika'a deyel veyler için, कि आखिर तुर्की के लोग क्या चाहते हैं इसरेयल और फिलिस्तीन के कोछ अगबारों में तो यहाँ तर चपा है कि तुर्की के लोग ये मांग कर रहें कि तुर्क सेना को गाजा के लोगों की रख्शा के लिए रवाना किया जाय है। तुर्की के राजशबदी तैयब अर्दोगन, एक मंजे हुए राजनेता है, पब्लिक के नब्स को समझते हैं, इसलिए उनोंने तुर्की के इस्तांबूल में एक बड़ी रैली की थी, और नेतन्याहू को आतन्खवादी का अब्सकी के अधारू से राध एक बड़ी आतन्टियो कुए लिह बता हैं, इस मोटासिक सप्ड़ियो घेते हैं, अमेरिका की नौसेना ने बताया है कि उसकी ओहियो क्लास की एक पर्माणू पंडुप्पी यूएस सेंट्रल कमांड की ओपरेशनल एरिया में पहुँच गई है। तब तक ज्यादा प्रभावी रहेंगे। लेकिन बावजूद इसके अमेरिका ने ये एलान किया है कि उसकी पंडुप्पी भूमध्य सागर में तैनात है ताकि इसराइल के दुस्मनों में खौफ का महौल पैदा हो। जो अमेरिका की पर्माणु मिसाईल है और एक साथ कई वार हेड ले जा सकती है। अमेरिका की ताकत को तुर्की के राशबदी अर्दोगन भी जानते हैं और समझते हैं और तुर्की मैटो का सदसे भी है लेकिन गाजा में जो हो रहा है उससे तुर्की के राशबदी अर्दोगन काफी ज्यादा दुखी है लेकिन इस्रेयल ने हमास को खत्म करने का फैसला कर लिया है और वो युद्ध विराम को तयार नहीं है अमेरिका भी इस्रेयल का साथ दे रहा है और दूसरी तरफ जॉर्ड़, कतर, युए, साथी अरब, तुर्की, इरान ये सभी मुलक जल्द से जल्द युद्ध विराम चाहते हैं तुर्की के विदेश मंत्री के साथ एंटिनी ब्लिंकन की मुलाकात होई है लेकिन मद्भेदों को रोक पाना अब आसान नहीं रहिया है और उसकी वजब बिल्कुल साफ है तुर्की के राशबदी अर्दोगन गाजा में इस्रेयल की कार्रिवाई को मर संहार की सन्यादे रहें किने savunma hakkı varmış त Key माट एंट जाबेट नहीं एति इस नहीं एन कार्षा है अजाले ल कार्से लेहिं एंट होई एल्चार नहीं एीदेश में एशान एम इन एकब रिल्प आपने आपने पर्णार किया है। इराक का दोरा अप्रत्या है। क्योंकि इसकी पहले कोई उजना ही नहीं थी, लेकिन माना जा रहा है कि एराक कि प्रदान मंत्री, अल-सुदानी से मिलने का फैसला ब्लिंकन ने इसलिए किया, क्योंकि इराक और सीरिया के एर बेस पर लगातार हमले हो रहे हैं। इराक और सीरिया में मौझूद इरान के फंड से चलने वाले संगठनों ने 17 अक्टूबर से अब तर अमेरिका के सेन चेकानों पर करीब 35 हमले किये हैं। माना ये जा रहा है कि अंटी ब्लिंकन ने इराक प्रदान मंत्री अल्सुदानी के जरिये इरान को संदेश भैजा है। क्योंकि ब्लिंकन से मुलाकात के फौरण बाद अल्सुदानी इरान गये हैं। और उन्होंने वहाँ अमेरिका की तरफ से इरान को ये बताया है कि अगर सीरिया और इराक में अमेरिका पर हमले नहीं रुके तो इरान को इसकी भार्यक्ती मत चुकानी पड़ेगी। तरफ से बन रहा माहौल काम्याब ना हो पाए। यदेव्क आड़ together के निया के एंगेड्यकी वटियू मे आव्कि अप्रें ना है कि अमें आड़ेडे ने बिशद कर्द ईएल को फिर श्रिज्दी एाक प्रक्ति लिम्से पातिए्ट पूरा वेस्ट एशिया और इस्तिर हो सकता है